Idealizing, Idealizing Idealizing का हिंदी में अर्थ होता है Others बनाना, Others रूप देना या फिर Others बनाता है इस सभी को हम बोलते हैं Idealizing आईए हम इसको examples के थुरू समझने का प्रयास करते हैं Example आपके सामने ध्यान से देखिएगा You grow up idealizing something like law आप कानून जैसे किसी चीज को Others बनाते हुए बड़े होते हैं दूसरे example आपके सामने To avoid idealizing The ex-partner पुर्व साथ ही को Others बनाने से बचे तो I hope आपको ये Idealizing का हिंदी में अर्थ और इसका usage आपको clear हो गया होगा Comment section में आपको बताना है Idealizing का past of speech कैटेगोरी क्या होता है I hope आप बता दोगे और चैनल पर ना हो चैनल को subscribe कर लीजिए ऐसी डेली उज़े जिंगली स्कवर्ट सीखने के लिए ओभी कम समय में तो मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक लिबाबाय टेक क्यार Thank you for watching this video